Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 9 November 2020। तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा पहला आर्टिकल ओपेक कंट्रीज के बारे में है। ओपेक का मतलब है organisation of the petroleum exporting countries, उन देशों का समूह जो पेट्रोलियम का एक्सपोर्ट करते हैं। ओपेक का जो सेक्रेटेरिएट है उन्होंने अभी हाल ही में फोर्थ हाई लेवल मीटिंग को ऑर्गेनाइज करवाया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए, जिसमें इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया, although India is not member of OPEC countries. ये है क्या? ये एक परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जहां पर कई सारी सरकारें एक साथ मिलकर कोऑपरेट करती हैं। इस ऑर्गेनाइजेशन को 1960 में बनाया गया था बगदाद कॉन्फ्रेंस के दौरान, जहां पर Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia और वेनेजुएला ये पांच देश मिलते हैं और एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन का निर्माण करते हैं जो दुनिया भर में पेट्रोलियम को एक्सपोर्ट करने वाली कंट्रीज के बीच में रूल्स एंड रेगुलेशंस को मेंटेन करेगा पेट्रोलियम के पर्सपेक्टिव से ही। जो इसका हेडक्वार्टर है वो ऑस्ट्रिया के वियना में है। उद्देश्य ये है कि जो ऑयल की सप्लाई है उसे मैनेज किया जाए। देखिए, ऑयल के प्राइसेस तब बढ़ते या घटते हैं जब उनकी सप्लाई बढ़ती या घटती है। तो अगर ऑयल की जो कीमतें हैं वो गिर रही हैं तो इन कंट्रीज को नुकसान होगा लार्जली जो पेट्रोलियम को एक्सपोर्ट करते हैं। तो जब भी कभी ऐसा होता है कि पेट्रोलियम की सप्लाई बढ़ गई और उसकी वजह से जो प्राइसेस हैं वो गिर गए, तो ये कंट्रीज आपस में बातचीत कर लेती हैं इस ओपेक प्लेटफॉर्म के माध्यम से, इस ऑर्गेनाइजेशन के माध्यम से वो सप्लाई को थोड़ा कर्टेल कर देते हैं, कम कर देते हैं। तो इस तरीके से ये दुनिया भर में जो फ्लक्चुएशन है ऑयल प्राइसेस का उसे मैनेज करने के लिए कोऑपरेट करते हैं। मेंबर्स की बात करें तो Algeria, Angola, Congo, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Saudi Arabia, UAE और वेनेजुएला, ये कंट्रीज हैं जो इसकी मेंबर हैं। देखिए, एक फंड है OPEC fund for international development. ये ओपेक कंट्रीज आपस में एक दूसरे कंट्री के सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, मेंबर कंट्रीज के सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए फाइनेंसिंग भी करती हैं, और वो जो फाइनेंसिंग की जाती है वो OPEC fund for international development के माध्यम से की जाती है। इस फंड को 1976 में स्टैब्लिश किया गया था। 12 कंट्रीज हैं जो इस फंड का पार्ट हैं, इस फंड की, के लिए मेंबर हैं। Those are Algeria, Ecuador, Gabon, Indonesia, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Saudi Arabia, UAE और वेनेजुएला। तो ये सारी बातें हमने ओपेक के बारे में डिस्कस की। देखते हैं अगला आर्टिकल। अगला आर्टिकल बॉडी मास इंडेक्स यानी कि बीएमआई के बारे में है। हाल ही में द लैंसेट, जो कि एक इंग्लिश जर्नल है, उसने एक स्टडी को पब्लिश किया। ये जो जर्नल है, यहाँ पर एस आप क्रॉस कर सकते हैं, इसने अभी कुछ एस्टिमेट्स प्रोवाइड किए हैं हाइट और बॉडी मास इंडेक्स के बारे में। मतलब आपकी हाइट के हिसाब से जो आपका वेट है वो कितना है।
उसका ट्रेंड क्या चल रहा है पूरी दुनिया में, उस चीज़ को 2019 के लिए इन्होंने एनालाइज किया दुनिया की 200 कंट्रीज में, 200 देशों में, जहां पर 2181 स्टडीज़ को इवेल्युएट किया गया। दुनिया भर में लगभग हर देश में कई तरीके की न्यूट्रिशनल स्टडीज़ होती रहती हैं, तो उन स्टडीज़ में कई सारा डेटा गैदर किया जाता है। उन्होंने उन स्टडीज़ को ही पकड़ा और उनका डेटा कलेक्ट करके ट्रेंड समझने का प्रयास किया कि बीएमआई क्या चल रहा है। बॉडी मास इंडेक्स एक्चुअली में होता क्या है? इंडेक्स एज you know एक टूल होता है जो आपको कुछ जानकारी देता है। तो ये बीएमआई बॉडी मास इंडेक्स, ये आपके बॉडी के मास के बारे में जानकारी देता है। ये इंडेक्स कि आपका जो वेट है वो आपकी हाइट के हिसाब से ठीक है कि नहीं है। इसे देखिए मेजर करने के लिए वेट को आप किलोग्राम किलोग्राम में लिख लीजिए और अपॉन करके जो भी आपकी हाइट है उसका आप स्क्वायर कर दीजिए, आपको आपका बीएमआई मिल जाएगा। Although a lot of online calculators are also available जिसकी मदद आप ले सकते हैं। जो नॉर्मल बीएमआई है वो 20 से 25 के बीच में होती है। मतलब अगर आपका बीएमआई 20 से 25 के बीच में आ रहा है मतलब ठीक है, कोई समस्या की बात नहीं है। इससे कम है तो भी दिक्कत है, इससे ज़्यादा है तो भी दिक्कत है। इंडिया के बारे में बात करते हैं जो फाइंडिंग्स आई हैं। स्टडी में डेफिनेटली इंडिया ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। इंडिया को 200 देशों में 196 रैंक पे रखा गया है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। यहाँ पर देखिए 19 वर्ष के जो बच्चे और बच्चियां हैं उनको इवैल्यूएशन में लिया गया और जो बीएमआई मिला that was 20.1 for both. मतलब इंडिया में लड़के और लड़कियों जिनकी उम्र 19 साल के आसपास है, 19 साल है, उनका बीएमआई हमें एज एवरेज 20.1 मिला है। अगर हम तुलना करें तो चाइना ने हमसे काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, उनकी रैंक 200 देशों में 88 है और वहाँ बीएमआई 22.2 गर्ल्स के लिए और 23 बॉयज़ के लिए है, जो कि अच्छा है। टोटल रैंकिंग में इंडिया की जो रैंक है वो थर्ड है गर्ल्स के लिए और फिफ्थ है बॉयज़ के लिए। अब आप कहेंगे अभी तो कह रहे थे कि रैंकिंग ख़राब है, फिर यहाँ पे तो थर्ड और फिफ्थ है। एक्चुअली में ये नीचे से है, नीचे से थर्ड है गर्ल्स के लिए और नीचे से फिफ्थ है बॉयज़ के लिए 200 देशों में। मतलब कि हमने बहुत ही पुअर परफॉर्म किया है बीएमआई में, हमें और इम्प्रूव करने की आवश्यकता है। अब बात करते हैं टिनिटस के बारे में, जो कि हमारा अगला आर्टिकल है। अभी हाल की रिसर्चेस में ये पता चला है कि जो कोविड नाइन्टीन का इन्फेक्शन है उसकी वजह से टिनिटस की प्रॉब्लम और भी बढ़ गई है, या फिर इन्फेक्शन को हैंडल करने के लिए जो हम मेडिकेशन वगैरह लेते हैं उसकी वजह से भी टिनिटस की प्रॉब्लम ज़्यादा देखी जा रही है। रिसर्चेस में पता चला। टिनिटस है क्या? टिनिटस एक्चुअली में एक परसेप्शन है। परसेप्शन का मतलब कि आपको अपने कान में एक आवाज़ कंटिन्यूस सुनाई पड़ती रहेगी अगर किसी को टिनिटस की प्रॉब्लम है तो। That can be a sound of something like that, ऐसा कुछ हो सकता है, या फिर कुछ बजने की आवाज़ आपको अपने कान में लगातार सुनाई पड़ती रहती है। Tinnitus is not a condition itself, मतलब ये कोई बीमारी अपने आप में नहीं है, ये एक सिम्टम है, एक परसेप्शन है कि शायद कोई प्रॉब्लम है कान में जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है। तो इसमें यूजुअली जो प्रॉब्लम होती है वो ये है कि सुनने में प्रॉब्लम होती है। कोई कुछ बोलता है, दूर से बोल दिया किसी ने या थोड़ा धीमा बोल दिया तो हम ठीक से सुन नहीं पाते हैं।
तो उस कंडीशन का एक सिम्टम है टिनिटस, जिसमें हमें अपने कान में कंटिन्यूअस एक साउंड सुनाई पड़ता रहता है। ऐसा कई कारणों से हो सकता है। कई बार तो उम्र बढ़ने की वजह से भी टिनिटस की प्रॉब्लम हो जाती है, कान में कोई इंजरी हो जाए, या फिर सर्कुलेटरी सिस्टम हमारी बॉडी का डैमेज हो जाए, जो ब्लड का फ्लो होता है ऊपर से नीचे तक हार्ट तक आता है, उसमें कहीं प्रॉब्लम हो जाए, तब भी टिनिटस की प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। और कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट्स हैं उनमें स्टडीज में पाया गया कि टिनिटस की प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है, जिनको पहले से है उनकी तो और भी बढ़ गई। टिनिटस हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को सिग्निफिकेंटली रिड्यूस कर देता है। हमारे आसपास कोई हमें कुछ बोल रहा है, सुनाई ही नहीं पड़ रहा है, तो क्वालिटी ऑफ लाइफ तो गिरी कि नहीं गिरी। कई तरीके के और एक्सपीरियंसेस इसके दौरान हो सकते हैं, थकान, स्ट्रेस, सोने में समस्या, कॉन्सेंट्रेट करने में problem, memory problem, depression, anxiety, irritate होना, ये प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं अगर टिनिटस की प्रॉब्लम हो जाए तो। कान में अचानक मतलब लगातार कुछ ना कुछ सुनाई पड़ता रहे तो प्रॉब्लम तो होगी ना। ऑल्दो, ऑल्दो ये मतलब प्रॉब्लम जो है वो एज के साथ भी हो जाती है, बट कई बार अगर हम ट्रीटमेंट के जरिए चाहें तो इसे थोड़ा क्योर कर सकते हैं। जो ट्रीटिंग है वो और बेहतर हो सकती है अगर हमें पता हो कि ये टिनिटस की प्रॉब्लम क्यों है, रीज़न पता चल जाए तो हम और अच्छी तरीके से क्योर कर पाते हैं। जो ट्रीटमेंट है उसमें कुछ हियरिंग एड्स वगैरह दे दिए जाते हैं, या फिर कुछ ऐसा डिवाइस लगा देते हैं जिससे आपको साउंड कंट्रोल हो जाए, बाहर की साउंड ना जाए। मेडिसिन्स और कुछ तरीके जिसके ज़रिए आप इस प्रॉब्लम को हैंडल कर सकते हैं, डॉक्टर सजेस्ट कर सकते हैं। हमारा अगला आर्टिकल एकेडमिक फ्रीडम इंडेक्स के बारे में है। तो इंडिया का स्कोर इसमें भी 0.352 मिला है हमें, जो कि खराब है। Academic freedom index index is a tool जो हमें बताता है कि चल क्या रहा है। तो एकेडमिक फ्रीडम इंडेक्स क्या बताएगा कि एकेडमिक फ्रीडम इंडिया में कैसी है। इन जनरल इसका मतलब ये है कि जो स्कॉलर्स हैं उनको अपने आइडियाज़ को एक्सप्रेस करने की कितनी आज़ादी है बिना ऑफिशियल इंटरफेरेंस के या प्रोफेशनल डिसएडवांटेज के। एग्जाम्पल के तौर पे कोई रिसर्च स्कॉलर है, पीएचडी कर रहा है, वो किसी टॉपिक पे रिसर्च कर रहा है, उसे कुछ फाइंडिंग मिलती है, वो फाइंडिंग कुछ ऐसी हो जो सोशली थोड़ा डिसरप्टिंग हो या कुछ लीक से हटकर हो, तो क्या वो अपनी बात पब्लिक डोमेन में आसानी से रख सकता है? समटाइम्स अगर उस कुछ, उसने कुछ लीक से हटकर बात कर दी तो यूनिवर्सिटी ने उसे रेस्ट्रिकेट कर दिया, या उनकी जो फंडिंग है वो रोक दी गई, या फिर उनको किसी और तरीके का लीगल ग्लिच फेस करना पड़ गया। ऐसा कोई प्रॉब्लम तो नहीं होता। इंडिया में होता है। इंडिया में बहुत आसानी से आप अपने थॉट्स फ्रीली नहीं रख सकते, यही इस इंडेक्स में पोर्ट्रे किया गया है। इसे पब्लिश किया जाता है ग्लोबल पब्लिक पॉलिसी इंस्टीट्यूट के द्वारा। वो ये बताते हैं कि किस देश में स्कॉलर्स को कितनी ज़्यादा आज़ादी है। यहाँ पे एकेडमिक फ्रीडम को पूरी दुनिया में इवेल्युएट करते हैं। आठ कंपोनेंट हैं जिसके माध्यम से स्कोर्स बनाए जाते हैं। रिसर्च करने की और पढ़ाने की उसमें कितनी फ्रीडम है आपको, एकेडमिक एक्सचेंज एंड डेसिमिनेशन में आप अपने विचार कैसे आसानी से आदान प्रदान कर पाते हैं नहीं, इंस्टीट्यूशनल ऑटोनॉमी कैसी है, कैंपस की integrity, freedom of academic and cultural expression, constitutional protection मतलब आपके लिए लॉज कैसे हैं जो प्रोटेक्ट करते हैं कि नहीं, international legal commitment, international level पे जो कॉन्वेनेंट्स हैं या फिर जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए गए हैं वो कितना इंश्योर कर पाते हैं, सोशल एंड कल्चरल राइट्स कैसे हैं और यूनिवर्सिटीज़ किस तरीके से परफॉर्म कर रही हैं। इन सभी पैरामीटर्स पे इवेलुएट किया जाता है कि एकेडमिक फ्रीडम कैसी है। इसमें स्कोर किया जाता है जीरो से वन के बीच में। अगर स्कोर फिफ्टी के नीचे है मतलब पॉइंट फाइव जीरो कहेंगे, तो मतलब परफॉर्मेंस जो है वो अच्छा नहीं है। की फाइंडिंग्स क्या है? इंडिया का स्कोर 0.352 है, मतलब 0.5 से नीचे है। सऊदी अरेबिया के नज़दीक में है 0.27। लीबिया उसके बाद मतलब हम सऊदी अरेबिया और लीबिया के नज़दीक है अगर हम इस स्कोर को देखें तो। इसमें 35 कंट्रीज इवेलुएट नहीं की जाती including USA and Australia. Top performer में हमें उरुग्वे और पुर्तगाल मिलते हैं, ठीक है। जो हमारा अगला आर्टिकल है that is related related to Hazira Ghogha ropax ferry service. Ropax ferry service का मतलब होता है roll on roll off ferry service. Ferry service का मतलब होता है कि किसी भी सामान को एक जगह से, सामान या फिर ट्रांसपोर्ट के लिए इंडिविजुअल्स हों, उनको एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना। अब इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने अभी एक रोपैक्स टर्मिनल हजीरा और घोघा के बीच में इनॉग्रेट किया है गुजरात में। देखिए लोकेशन आप देखेंगे तो समझ में आएगा। ये है गुजरात। गुजरात में गुजरात का ये सदर्न पार्ट है, सदर्न गुजरात आप इसको बोल सकते हो। यहाँ पे लोकेशन है हजीरा की और ये है सौराष्ट्र का एरिया। यहाँ पर एकदम किनारे पर है घोघा और ये गल्फ ऑफ खंभात है और ये गल्फ ऑफ कैम्बे है, गल्फ ऑफ कच्छ है। अब यहाँ पर अगर आपको घोघा से हजीरा आना है तो चूंकि बीच में ये गल्फ पड़ जाती है तो आप पानी में कूद के तैर के तो आएंगे नहीं, तो फिर ये बहुत लंबा सा ट्रेवल हो जाता है, यहाँ से घूम के आना पड़ता है। लगभग 380 किलोमीटर की डिस्टेंस ये होती है और अगर आप कार से ट्रेवल करते हैं तो आठ साढ़े आठ घंटे का समय लग जाता है। लेकिन अगर यहाँ पर हम एक फेरी चला दें जो नाव से बड़ी हो, जिसमें फोर व्हीलर, टू व्हीलर और लोग और सामान आ जाए और वो यहाँ से लेकर यहाँ तक चली जाए तो काफ़ी आसानी हो जाएगी, क्योंकि घोघा और हजीरा के बीच की जो डिस्टेंस है वो महज 90 किलोमीटर की है और अगर हम किसी फेरी से जाते हैं तो महज चार घंटे का समय लगेगा, फ्यूल भी बचेगा, टाइम भी बचेगा, सब कुछ होगा। इसीलिए इस फेरी सर्विस को अभी स्टार्ट किया गया है। जो रोल ऑन रोल ऑफ वाली फेरीज होती हैं उसमें एक ऐसे जहाज़ के पीछे एक ऐसी मतलब प्लेटफॉर्म होता है जो नीचे गिर जाता है, फिर यहाँ से व्हीकल्स ऊपर चली जाती है, फिर ये बंद हो जाता है। तो ऐसा मैकेनिज्म होता है। तो ये साउथ गुजरात के लिए सौराष्ट्र रीजन से गेटवे का काम करेगा। 370 किलोमीटर के डिस्टेंस 90 किलोमीटर में कन्वर्ट हो जाएगी, कार्गो ट्रेवल टाइम भी कम हो जाएगा। इससे अप्रॉक्सीमेटली 9000 लीटर पर डे जो हमारा फ्यूल है वो भी बचेगा और CO2 का एमिशन भी कम होगा। व्हीकल्स नहीं चलेंगी तो एमिशन कम होगा कि नहीं होगा? 24 मिलियन टन पर डे का एमिशन जो हमारा है वो रिड्यूस होगा। इससे देखिए जो दोनों ही रीजन्स में, चाहे घोघा है या फिर हजीरा है, जो पोर्ट सेक्टर में कई सारी इंडस्ट्रीज हैं, फर्नीचर की, फर्टिलाइजर की, उन सबको काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा, कनेक्टिविटी बढ़ेगी। तो जो वहाँ पर एक Asiatic lion wild life sanctuary है वहाँ पर टूरिस्ट भी ज़्यादा जाएंगे। तो कई सारे फायदे होंगे इस फेरी सर्विस के। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो पक्के टाइगर रिजर्व के बारे में है। ये अरुणाचल प्रदेश में है। वहाँ पर फॉर द फर्स्ट टाइम जो आठ स्टेट हैं हमारे नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में, उसमें पहली बार किसी टाइगर रिजर्व में वहाँ के जो भी स्टाफ है, जो भी लोग उसे प्रोटेक्ट करते हैं, उन्हें ग्रीन वॉरियर कहा जाता है, ग्रीन सोल्जर कहा जाता है, उनको भी इंश्योरेंस कवर दिया गया है कोविड नाइन्टीन के लिए। That's why this topic was in news.
पक्के टाइगर रिजर्व की बात करें तो इसे पखुई टाइगर रिजर्व के नाम से भी जाना जाता है। यूपीएससी प्रीलिम्स में इस पर प्रश्न पूछ चुकी है। प्रश्न बहुत सिंपल सा था कि कहाँ है और जवाब अरुणाचल प्रदेश था। लोकेशन देखें तो आपको अरुणाचल प्रदेश में ईस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा ये, यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर आपको मिलेगा, ठीक है। और ये ईस्टर्न हिमालय का जो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है उसके एरिया में पड़ जाता है। अब यहाँ पर अगर आप देखें इसकी नेबरिंग एरियाज और रिवर्स को, तो आपको इस टाइगर रिवर जो टाइगर रिजर्व है इसके साउथ और साउथ ईस्ट का जो एरिया है वहाँ पर नामेरी नेशनल पार्क जो आसाम का है वो इससे जुड़ता हुआ मिलेगा, बिल्कुल आसाम के बॉर्डर के पास में ही है। अगर आप पूर्व में देखेंगे तो आपको पक्के रिवर मिलेगी और आप इसके वेस्ट में जाएंगे पश्चिम में तो आपको भरैल या फिर कामिंग रिवर मिलेगी पश्चिम की ओर। 2000 स्पीसीज प्लांट्स की, 300 बर्ड्स की और 40 मैमल्स की मिल जाएंगी। ये कुछ ऐसे फ्लोरा फौना को भी अपने पास रखता है जो दुनिया में बहुत कम बचे हैं और यहीं पर लार्जली पाए जा रहे हैं। ये यहाँ पर बहुत अच्छी आपको हॉर्नबिल की स्पीसीज मिलती हैं, ग्रेट हॉर्नबिल जो कि अरुणाचल प्रदेश का स्टेट बर्ड भी है, आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल है, वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। कुछ और प्रोटेक्टेड एरियाज जो अरुणाचल प्रदेश में है, Talle wildlife sanctuary, Dihang Dibang biosphere reserve, eagle nest wildlife sanctuary, Namdapha tiger reserve, Mouling national park और सेसा ऑर्चिड सेंचुरी, ये सब आपको प्रोटेक्टेड एरियाज के फॉर्म में अरुणाचल प्रदेश में मिलेंगे। हमारा अगला आर्टिकल करतारपुर साहिब के बारे में है। इंडिया ने अभी पाकिस्तान के इस डिसीजन को क्रिटिसाइज किया है कि उन्होंने करतार साहिब गुरुद्वारा जो है उसका मैनेजमेंट सिख बॉडीज से लेकर एक सेपरेट ट्रस्ट को दे दिया है। इससे इंडिया ने अपनी आपत्ति जताई है। करतारपुर साहिब के बारे में बात करें तो गुरुद्वारा करतार साहिब, इसे गुरुद्वारा दरबार साहिब के नाम से भी जाना जाता है, पाकिस्तान के नरोवल डिस्ट्रिक्ट में ये मिलेगा, एकदम रावी नदी के किनारे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है सिख कम्युनिटीज़ के लिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट है। इसका रीज़न ये है क्योंकि जो पहले सिख गुरु थे गुरु नानक देव जी, उन्होंने अपने जीवन के लगभग आखिरी के 20 साल यहीं पर गुजारे थे। 1520 से 1522 के आसपास वो वहाँ पर गए थे। 18 से 20 साल अपने जीवन का अंतिम समय उन्होंने वहीं पर गुजारा। वहीं पर उन्होंने सिख धर्म की स्थापना भी की। करतारपुर कॉरिडोर को इंडियंस के लिए अभी 2019 में ओपन किया गया है। करतारपुर कॉरिडोर में, करतारपुर कॉरिडोर जो है वो पाकिस्तान का जो करतारपुर साहिब है उसको इंडिया के डेरा बाबा नानक श्राइन से जोड़ता है। देखिए इस मैप में दिखाया गया है यहाँ से यहाँ। अब इसमें बिना वीज़ा के जाया जा सकता है, एक परमिट चाहिए होगा, उस परमिट की मदद से एक इंडियन ट्रेवल करके करतारपुर साहिब जा सकता है, जो कि बहुत होली प्लेस है, सभी लोग वहाँ जाना चाहते हैं जो भी सिख कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। ये कॉरिडोर 2019 में ओपन किया गया जब हमने गुरु नानक देव जी की 550th बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की, जो कि सिखिज्म के फाउंडर भी हैं। हमारा अगला आर्टिकल टारबाल्स के बारे में है। अभी हाल की एक स्टडी में पाया गया कि जो हिमालयन तिब्बत प्लेटू है वहां पर जो भी पार्टिकल्स हमें मिले, एयर पार्टिकल्स, जो एक रिसर्च सेंटर वहां पर है वो सैंपल कलेक्ट कर रहा था, तो उसमें 28% पार्टिकल्स हमें टार बॉल्स मिले।
देखिए, जो हिमालयन तिब्बतन प्लेटू का एरिया है इसे दुनिया का थर्ड पोल भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा आपको आइसबर्ग मिलेगा, ग्लेशियर्स मिलेंगे, जो बहुत बड़ा सोर्स ऑफ फ्रेश वाटर अपने में एक्यूमुलेट करते हैं। लेकिन ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये पिघल रहा है और अगर वहाँ पर टारबॉल्स की जो उपस्थिति है, जो प्रेजेंस है, वो बढ़ रही है तो खतरा और भी ज़्यादा है। इन टारबॉल्स के साथ दिक्कत यह है क्योंकि ये हीट को एक्यूमुलेट कर लेते हैं, सोख लेते हैं। जैसे जो बर्फ़ है उसका कलर वाइट होता है तो वो रेस को रिफ्लेक्ट कर देता है, तो इससे जो बर्फ़ पिघलने की प्रक्रिया है वो धीमी होती है। लेकिन अगर वहाँ पर कोई ब्लैक पार्टिकल है तो वो काला रंग जो है वो हीट को एब्जॉर्ब करेगा, तो हीट बढ़ेगी और हीट बढ़ने की वजह से जो बर्फ़ के पिघलने की प्रक्रिया है वो तेज हो जाएगी। ये लाइट एब्जॉर्बिंग होते हैं, तो इससे तो डेफिनेटली इस पूरे रीजन को नुकसान होगा। यही कंसर्न रेज किया जा रहा है। जो टार बॉल्स हैं ये ब्राउन कार्बन से बनते हैं। ब्राउन कार्बन जब भी कोई हम बायोमास बर्न करते हैं तो उसमें से निकलता है। ये बर्फ़ पे या आइस पे जाके टिक जाता है, चिपक जाता है और फिर ये लाइट को ज़्यादा अब्जॉर्ब करता है, ज़्यादा हीट जनरेट करता है। इससे प्रॉब्लम होती है क्योंकि बर्फ़ ज़्यादा तेज़ी से, ग्लेशियर ज़्यादा तेज़ी से पिघलते हैं। टारबाल्स ये स्टडी इंडिकेट करती है कि जो इंडो गैंगेटिक प्लेन्स में हम बायोमास बर्निंग करते हैं उससे ये ट्रेवल करके जो हमारा एयर सर्कुलेशन है उसकी मदद से वहाँ पहुँच जाते हैं, तिब्बतियन और हिमालयन रीजन में पहुँच जाते हैं। कंसर्न ये है कि टारबाल्स का परसेंटेज इंक्रीज होगा पोल्यूशन बढ़ने की वजह से, तो जो ग्लेशियल मेल्ट है वो तेज हो जाएगा। ब्राउन कार्बन हमें से हमेशा ऑर्गेनिक मैटर के कंबशन से निकलता है। ये ब्लैक कार्बन के साथ भी कोएग्जिस्ट कर सकता है। ब्लैक कार्बन तो जो फॉसिल फ्यूल या बायोफ्यूल्स होते हैं, अगर वो सही तरीके से जल ना पाएँ, इनकम्प्लीट कंबशन हो, तो वो वहाँ पर आपको जनरेट मिलेगा। यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट है, सही गलत बताइए। ओपेक, वीना ऑस्ट्रिया और इंडिया इसके मेंबर हैं, इंडिया मेंबर नहीं है तो गलत हो गया। टिनिटस नॉइज परसेप्शन है और क्वालिटी ऑफ लाइफ अफेक्ट कर सकता है, सही है। Academic freedom index UNESCO release करता है, गलत है। Global public policy institute release करता है, पक्के टाइगर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश, गलत है। ब्राउन कार्बन यहाँ पर देखिए ऑर्गेनिक मैटर के कंबशन से, ये सही है। बाकी इस पूरे सेशन की जो PDF है वो आपको OnlyIAS के टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल मिलेगी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, वहाँ से भी उसे अवेल कर सकते हैं। इस सेशन में हम यहीं पर रुकेंगे। Thank you very much.